नमस्कार। आजकल एसएससी, बैंक, जितने भी ये एग्जाम लेने वाली संस्थान है, कुछ बड़ा करने में लगी हुई हैं। सबको पता है 2024 में चुनाव आने वाले हैं, कुछ बड़ा करते हैं। सब मिलके कहना चलो कुछ बड़ा करते हैं। पहले टीचर्स, कोचिंग से सब बात करते थे, चलो कुछ बड़ा करते हैं। अब एसएससी खेल रही है कि चलो कुछ बड़ा करते हैं। पहले से भी आप एसएससी को तो जानते ही हैं कि एसएससी वैसे भी एमटीएस मल्टी टैलेंटेड सर्विस या LDC lower deputy commissioner service, इन सब के लिए पहले से ही फेमस है कि वो इन सब के लेवल को बहुत बढ़ाएगी। तो ये तय था कि एक महीने से अगर notification बनाने में लगा रहे हैं तो इसका मतलब है कि कुछ बड़ा ही बना के डालेंगे, और वही इन्होंने किया है। गजब का notification लेके आए हैं, इतना गजब लेके आए हैं कि ये अब एलडीसी यानी कि सही मायनों में तो आपको पता है कि लोअर, मैं भी भूल गया हूं इसका नाम, डिप्टी कमिश्नर से डिविजनल ऑपरेटर होता है, क्या होता है, हाँ क्लर्क, ठीक है, और या ऑपरेटर। एक बहुत बड़ी जॉब नहीं है, मतलब यह है कि हाँ ट्वेल्थ के बाद आप अप्लाई कर सकते हो। उस एग्जाम में ये लोग आपसे मेंस करा रहे हैं। अबे आईएएस बनाओगे क्या, है? जज बनाओगे क्या, कलेक्टर बनाओगे क्या? मेंस ले आए। अभी तक टीयर टू में सिर्फ एक ऐसे लिखने को आया करता था कि कोरोना के बाद की लाइफ और पहले की लाइफ पे अपने व्यू दें। अब इन्होंने क्या कर दिया, ये मेंस ले आए। इसके अंदर क्या बड़े बड़े बदलाव किए हैं, मैं 10 मिनट में पूरे बदलाव बताना चाहता हूं कि इन्होंने मतलब सिस्टम को हिला दिया। आप सोचो एक ट्वेल्थ के बाद ये बच्चे की आदत डाल रहे हैं कि बेटा अब सिर्फ प्री से काम नहीं चलेगा, मेंस देना भी सीख लो। मेंस लेके आ रहे हैं। पहले इंटरव्यू हटाया था, लोगों को लगा बड़ा सुकून आ गया यार लाइफ में। फिर ये वो ले आए रिटन टेस्ट, गाय के चार पैर होते हैं, गाय हमारी माता है, उस पर निबंध लिखो। अब उसको हटा दिया, लोगों को लगा यार ये उसको हटा रहे हैं तो कुछ अच्छा जोड़ेंगे। इन्होंने अच्छा क्या जोड़ दिया, इन्होंने अच्छा जोड़ दिया कि ये टीयर टू ले आए। CHSL के पेपर में टीयर टू का आपके हिसाब से कितना महत्व है, जरा मुझे जरूर बताइएगा।